सभी प्यारे विध्यार्थियों का आज की कक्छा में स्वागत है प्यारे बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक नया टॉपिक जिसका नाम है समास तो बताओ आज आपन क्या कवर करने वाली हैं बेटा आज पढ़ेंगे आपन लोग समास देखू मैं हमेशा कहता एक बार ये विडियो आप देखने के बाद किसी भी एकजाम में बैठना जिसमें भी समास पूछा जाएगा मेरा बादा है आपसे आपका कोश्चन कभी गलत नहीं होगा तो प्यारे बेटा हम जानते हैं सबसे पहले आकर समास कहते किसे हैं तो समास का साबदिक अर्थ होत संच्छिभ्त र tournaments समास का साब्दिकरत क्या होता है बिटा संच्छिफ्थ को दो याँ दो से अधिक सब्दों के सार्थक मेल को समास कहते हैं देखो कैसे जैसे हमने कहा विद्या के लिए आलाए अब ध्यान से देखो इस तरफ क्या लिखा हमने बेटा विद्या के लिए आलाए इसमें कितने पद हैं एक दो तीन चार इनको देखो हम संचिप्त रूप में लिखे दे रहे जैसे हमने लिख दिया विद्य लए अब देखो एक Two Tea चार अगर हम चार सब्डों की जगए कोई काम एक सब्ड में बनादें तो इसी को तो तो बेटा हम समास कहते हैं भूलो पाथ समझ में आई तो हमने यही कहा दो या दो से अधिक सब्डों के सार्थ цен मेल को हमक्या कहते समास пक कर ना इसको कहते हम समस्त पद को हैं समस्त पड गलत मत करना पेपर में बताओ जो अच्छा यह जो बहुत लिखा है इसका नाम समास बिग्र है वह बहुत सारी सब्सका नाम क्या है समास बिग्र है तो याद रखना जब हम पदों को तोड़ देते बीटा तो उसका नाम हो जाता है समास बिग्र है और जब इन पदों को एक सा सार्थक मिला के लिख ग्रहे और पदों को एक साथ करना क्या कहलाता है समस्थ पद अच्छा एक और बात इस समस्थ पद्सम loops दो पद होते एक जैसे विध्या और एक क्या है। आला है तो एक को बूलेंगे हम पूर्ड और एक को बूलेंगे वेटा उत्तर पद बूलो समझ में आई बात पहले हम क्या बोलते पहले फथ का नाम जो होगा बुब फूर्पद होगा दूसरे पद का दहीं नाम होगा बेटा वह क्या होगा देखो इस दो से मिलके बना एक तो विध्या हुई आपकी ऑ Physics दूसरा क्या हुए बीटा आलय यानि घर तो बुटा समझ में आई बात विद्या पिलस आलय बराबर विद्या लए तो यह आपको समझ में आ रहा होगा ध्यान से सुनना तो प्यारी बीटा अभी हमने आपको समास की बारे बताया अब अच्छे एक और आ जाता कभी कभी कि समास दू सब्दों की मिल से बना है बताओ समास कितने सब्दों की मिल से बना है दू एक तू बीटा सम और एक आस सम का मतलब होता है बीटा पास और आस का मतलब होता है बै बोलो इतनी बात आपको समझ में आई अब बात करते हैं हम समास की Πिरकार की तो प्यारी बच्च में छे प्रकार की मुख्ळ समास आपको पढ़ने कि मिलेंगे बताओ कितने मिलेंगी पहला दिज्गू समास फिर द्वंद समास फिर कर्म धाराय समास फिर आपका बिटा अविय इभाव समास तत्पुरुच समास बहु बिरी ही समास प्यारी बिटा कुछ एकदू समास और जैसे नए समास अलुक ततपुरस समास, यहसे एक दू समास ओर हम आपको पढ़ाएंगे, जह परिक्षा की दर्स्टी से काफी emotion होंगे, लेकिन अगर पेपर में आए, कि समास कितने प्रकारके होती हैं, तो बिटा समास होती हैं, झेआ प्रकारके बताओ कितने होते हैं छे दिगू द्वंद करमधाराय अवयाई तत्पुरुस और बहुवरी ही इतने समास बिटा आपके मुख समास है ठीक है ना अच्छा देखो कई किताबों में इसका भी परगी करन दिया है बिटा इस तत्पुरुस को भी फिर उन्हें दो भागों में बांट दिया बताओ कितने भागों में बांट दिया दो भागों में बोले दिगू और करमधार है यह दो समास है ना दिगू करमधार है यह तत्पुरुस के अंतरगत आते हैं कई बुक्सों में मैं इसा देखा इनको भी फिर दो भागों में बांट दिया प्रधानता ग्य सबसे पहला जो समास है बिटा उसका नाम है डिउगू समास बताओ क्या नाम है डिउगू समास देखो ऐसी बात नहीं है कि आप कहेंगे सर पहले नंबर पे है दूसरे इनसकी कोई नंबरिंग नहीं है बिटा कोई भी अपनांगे पीछे पढ़ सकते हैं तो जो डिउगू सम समस्ट किए बताई गा तो कुन सा समस कहलाएगा डिगू समसट आप कहेंगे पूर पद और एक क्या होता है उत्तर पद नहीं को पहला प्रूंपद को क्या बोलते बेटा उत्तरपद तो जिस समास का पहला पद ना संख्या बाची हो और उत्तरपद प्रधान हो उस समास को क्या कहते हैं बेटा दिगू समास कहते हैं बोलो समझ में आई बात क्या बोला हमने जिस समास का पहला पद संख्या बताए और दूसरा पद प्रधान हो उस समास को हम क्या कहते हैं दिगू समास जैसे तिर भुझ क्या जाएगा तीन भुझाओं का समूँ बताओ कितनी भुझाओं का समूँ तीन भुझाओं का समूँ बुलू बात समझ में आई तिर भुझ तीन भुझाओं का समूँ बेटा भुझाओं तो ही लेकिन कितनी है त तो पहला पद संख्या बाची है इसलिए कौन सा समास दिगू समास और एक्जांपिल देखो बीटा जैसे हमने कहा तिर कोड यानि तीन कोड़ों का समुहू हूँ समझ में आती जारी पहला पद क्या होगा न संख्या बाची चोरा हा चोरा हा यानि चार राहों का समुहू तो इस प्रकार से बीटा जिसका पहला पद संख्या बताए उसे हम क्या कहते हैं डिगू समास अब आप कहेंगे सर एक दंत है जैसे एक सब्द या मालू चतुर्भु तो ध्यान से सुनो पहला है एक दंत और दूसरा क्या है चतुर्भुज तो बीटा अच्छे से एक बाद ध्यान से सुनना जो एक दंत है न अर्था जिनका एक दांत हो और वह किसको कहा जाते एक दंत गडश्जी को चतुर्भुज यानि चार भुजाओं का समुह और तो इनमें भी आ रही है भू जाये siamo चार दाथ तो हैं लेकिन यृकण बिटा ये दोनों आएंगे आपके वहु वहीं समास चतर हैं अगर ight Alda option में तब हमें यही लगाना है कौन सा समास दिगू समास बूलो बास समझ में आई एक और आता कभी-कभी जिसके एकाई का अंक सुन हो को ज्यान से सुन ना देखो जैस Alabama सम में पूछ कौन सा समास है इंसम में दिगू समास है अगर संख्या पूत्स दे वह तो याद रखना वसने कहा दस वीकाउत इसमें कों सा समास है तू बिटा जिसके अंत में एकाई का अंक जीर हो उसमें भी दिगू समास होता है लेकिन 9 के बाद याद रखना प्यारे बच्चो जैसे हमने कहा 63 बीच बाली संख्या हैं देखो 43 25 तो इन संख्यां में प्यारे बिटा दोंद समास होता है याद रखना कई बार आपको वो कन्फ्यूज करेगा देख 63 यानि बेटा 63 को मिला कि नहीं बनते 63 तो उन्हें अपने लग सकते ना 63 का समाहा दोनों अलग-अलग पने पद हो गए तो वो द्वंद समास में चले जाएंगे बीटा तो इसलिए नहीं होना पेपर में ये कई बार पूछा जाता है बाकि आपको मैंने समझाया कि जिसका संख्या बाची हो उसे हम क्या कहते हैं पेटा उसे कहते हैं हम दिआते हैं अगली समास वर बढ़ती हैं पीटा जिसका नाम है दूंद द्वंद समास नाम है तो देखो द्वंद समास हम किसे कहते जब दोनों पद जिसके प्रधान हो देखो बेटा जैसे हमने लिखा राजा रानी तो देखो राजा भी प्रधान है और रानी भी प्रधान है पूरा खेना एक दूसरे के तो जिसके दोनों पद प्रधान हो ऐसे स समास बूलू बात समझ में आई देखो जैसे हमने कहा माता पिता क्या कहा हमने बिटा माता पिता इसका बिग्रह कैसी होगा माता और पिता बताओ क्या होगा माता और पिता बिटा माता पिता को हमने अलग कर दिया माता और पिता लिख दिया तो जिस समास में दोनों पद्रध तुब और इनके बीच में यूजय चिन रहेगा जरूरी नहीं कि रहेगा कुछ समास है तो प्यारी बेटा जैसे माता पिता माता और पिता जिस समास में लोग defense दोनों प्रद्धान होते एसे समास कोकिन जल्डी से बताओ ड्वंद समास को इसके कुछ परकार हाँ हम उनको और कब्र करते हैं दिखीगा समास के मुखुप से हम तीन परकार देखते हैं एक और समास और तीसरा है बीटा इतरे तर्दोंद समास देखो बेकल्पिक दोंद समास उसे कहते जिसमें दोनों सब्दा आपस में बिलोम हो जैसे सुख दुख जैसे भला बुरा प्यारी बीटा सुख दुख की बात हो रही न अगर जीवन में सुख है तो दुख होगा दुख है सुख होगा भला हुआ तो कभी बुरा भी हो सकता है बुरा हुआ तो भला आपस में बिलोम सब्दों उसे बेकल्पिक दोंद समास कहते हैं समाहार दोंद समास जब एक ही जाती के सब्दों से हम क्या कहते हैं समाहार दोंद समास जैसे गाइब हैं एक ही जाती के हैं ना जा समास जिसमें अपने सब्द लिखे का ही केवल अर्थ निकले जैसे भाई बहन भाई अपनी जगह हैं बहन अपनी जगह हैं बिटा पूरग भी होते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं इत्तर दोंद समास हमने कहा तक कभी-कभी ऐसे सब्द भी आएंगे जिनमें युजक्चिन नही क्या रखेंगे हम द्वंद समास प्यारी बच्चों हम नेक्स्ट समास की यूर बढ़ते हैं यह आपको समझ में आ गया होगा तो अभी हमने आपको दो समास पढ़ाए एक दिगू समास और दूसरा कौन सा द्वंद समास तीसरा जो समास है बीटा उसका नाम है करम धार समा जिसस का पहला पद विसेशन बताओं जिससा समास का पहला पद क्या हो बिटा बीशेशन यानी विसेश हो और दूसरा पद विसेश हो गूल highlighted का क्या कहा आपने जिस समास का पहला पद क्या हो बिटा विसेशन हो और दूसरा पद क्या हो विसेश हो यानि विसेशता बताए ऐसे समास को हम क्या कहते हैं करमधारय समास देखो एकजामपिल से जैसे नील गाय बता बिटा गाय तो है लेकिन कैसी है नीली है तो गाय की और गाय क्या हो गया बिटा विशेश बुलू बात समझ में आई गाय तो है लेकिन कैसी है नीली है नील गाय की विशेश ताई है कि गाय नीली है तो जिस समास का पहला पद विशेशन हो और दूसरा पद विशेश हो एसे समास को हम क्या कहते हैं प्यारे बिटा क्या कहते हैं ऐसे समास को कहते हैं करमधाराय समास प्यारे बच्चों कुछ पिरकार जो परिक्षा की द्रश्टी से थोड़े महत्पूर्ण है वो करमधाराय के भी देख लेते हैं तो करमधाराय को हम चार भागों में बाटते हैं जिसमें दोनों पद विसेशन हो जिसमें केवल पूर्वपद विसेशन हो बेटा हम पहले बता चुकि बता विसेशन किसे कहते बिसेशन का मतलब होता है जो सब्सब शंग्या और सरंबनाम की विसेस्टा बताएं वो विसेष और बिसेस जिनकी विसेस्षता बताएं है तो देखो जैसे चरन कमल विटा चरन तो हैं लेकर कैसे हैं कमल है बिलकुल फिक्स कर दिया यह इसमें रूपा का लंकार है उन्हां लंकारों बात समझ में आई भाया विशेस्ता काई की बता रहे चरण कमल जो चरण है वे कमल है किसने भगवान की यह पंक्ति है चरण कमल बंदोहरी राय तो बीटा जो चरण है वे कैसे हैं कमल है तो काई की तो लना करी गई चरण की तो चरण का हो गए बिटा पूरुपद और पूर पूरुपद करमधार है समास और विशेशन जिसका पहला पद हो जिसका पहला पद विशेश हो उसे विशेश से पूरुपद कहेंगे जिसका पहला पद विशेशन हो नीला अंबर अंबर तो है बेटा लेकन कैसा है वो नीला है बोलू बात समझ में अंबर तो है लेकन कैसा ह नीला इसलिए विशेशन पूरुपद हो गया बेटा देखो जिसका पहला पद विशेश हो उसे विशेश पूरुपद करमधार है जिसका पहला पद विशेशन हो उसे विशेशन पूरुपद करमधार है कहते हैं और जिसके दोनों पद विशेश हो कोई विशेशता वाली ब ना की तो बात ही नहीं है मुत अमर अम और्वक्ष तो जिसके दोनों पद क्या कहें गए dono बॉसीर करन ना रहे और ञिसके पडना पर बीशेशन हुआ हूँ ईसकी दोनों पड़िंगो जैसे करता करत यानि किया बेकए लिए तो कौन सा समास को घया बिटा करमधारा में यहां बार-बार नहीं पुछा जाता है एक्जाम में पूछ लीता कि इसमें कौन सा इतने डीटेल से नहीं पूछेगा फिर भी आपकी जानकारी के लिए शहान पूर्पद से नहीं हो करमधार क्यों ने ओक में कभी पहले विसेश हो सकता कभी बात देखो इस समास का पहला पद कभी विसेश हो सकता कभी विसेशन हो सकता कभी दोनों पद विसेशन हो सकते और कभी दोनों पद विसेशन हो सकते हैं तो प्यारी बच्चों यह जो भाग देखे अपने यह किस समास के देखे यह देखे है करमध करमधहार समास के समास के वर्वर बढ़ते हैं प्यारी विठा जिसका नाम है बहु बरी ही समास बताओ अगली समास कैंग लिए समस् billion समास हम उसे कहते जयötों पद्न मिलकर तीसरे की और संकित करें बेटा जैसे देखो हमने आपके लिए दंत दिया पीतांबर बता हमने क्या कहा वीटा इस मिज़िए जिससका अंबर स्कालब कुछा है अंबर मींस्ट क्या होता है बीटा वस्त्र तो देखो अर्थाथ कौन किस की है और था स्री किषन तु यसका अंबर अक्षा स्री किष्य इता जब दौनों पसे इसता है कि लिए समास हुए जी हाँ बेटा अगर आपके अप्ष् heh समास ना हो तो आप इसे करमधारे समास में भी लगा सकते हैं लेकिन ओफ्षन में याद रखना दिगू करमधारे बहुविरी जब भी इनमें फस जाओ हमेशा बहुविरी को लगाना ठीक है अगर अगर अप्षन में हो तो वगर संख्या बाची हो तो दिगू लगा देना अगर तीसरे की और संख्यत करना है तब बहुविरी लगाना नहीं सोचो सन ने कहा ता बहुविरी लगाना अगला देखो बिटा जैसे हमने बोला नील कंठ बताओ नीला है जिसका कंठ और किसका है कंठ नीला सिव जी का अर्थात संकर जी का तो बताओ नील कंठ में कौन सा समास है बेटा बहु बिरी ही समास चक्र पाड़ी प्यारे बेटा ऐसे समास को हम क्या कहते हैं बहु बिरी ही समास बुलो बात समझ में आई चक्र पाड़ी चक्र है हात में जिसके अर्थात कौन बेटा और गो है भगवान स्डी विश्नु बुलो समझ में आई दसानन दस हैं जिसके आनन देखो बेटा दसानन दस हैं जिसके आनन अर्थात कौन रावण रावण को बूला जाता नहीं और अप इसमें ने को इल्ड़ को दिगु भी है लेकिन अगर तो बहुविरी जरूर्सा गई को चाटु जब दिगू बहु बीर समास बटेक्ट improving क्सीजिन पहला है अब यह भाव समास कि मतलब कोन साही अब यही भाव समास और समास किसे कहते गाएक जिसका पहला पद अब हो या जिसका पहला पद में उपसर्ग हो उसे हम क्या कहते बेटा अब यही भाव समास अब आप कहेंगे सरी अब क्या है अब हम उसे कहते जो लिंग बचन करता के निसाद नहीं बदलते संग्या सरवनाम किरिया विशेशन यह चारों बेटा विकारी हैं लेकिन इन जैसे एक सब्द क्या है बीटा फिर्टी दिन अब अगर हम लेखनें देखो राम पिर्टी दिन इस्कूल जाता है राम पिर्टी दिन इस्कूल जाता है बताव कौन जाता है पिर्टी दिन इस्कूल राम तो पुलिंग है ना राम तो एक सब्समें नहां से देखना लिए पिर्थी दिन चेंज तो नहीं हुआ बचन करके देखो देखो बेपर दिन स्कूल जाते हैं यह सब होगा वाकी अब बेकी जगा हम क्या कर देंगे बहें पिर्थी दिन स्कूल जाता है तो प्यारी बेटा जो सब्द लिंग बचनकारक के रखने पर बदलते नहीं हम अब कहते हैं या अभीकारी सब्द कहते हैं और जिनका पहला पद अब हो या जिनके पहले पद में उपसर्ग लगा हो ऐसे समास को नहीं थे बिटा अभ्यभाव समास जैसे प्रति दिन यानि दिनों दिन समझम्यारी बात आजन्म यानि जनम तक यथा सक्ती यथा सक्ती यानि सक्ती के अनुसार, या किसी सब्द की पुनराबिर्टी हो रही, जैसे आ हमने कहा बीटा, ढीरे- दीरे, हैसी सब्द कहा आ हम net, दीरे- दीरे- आमरण यानि मरण तक अनुरूप यानि रूप के योग यथा किरम यानि किरम के अनुसार भर पेट यानि पेट भर तो बेटा इसमें देखो आपको कई बार दिखा रहा होगा पहला पद क्या है अब है या पहला पद क्या है बेटा उपसर्ग है तो ऐसे समास को हम क्या कहते है अव्य भाव समास उसके बाद अगला जो समास है प्यारी बच्चों उसका नाम है तत्पुरुष समास बताओ क्या नाम है तत्पुरुष समास प्यारी बेटा तत्पुरुष समास में अधिकांस तह आपको विभक्ति देखने में मिलेंगी देखो आपने विभक्ति देख करता ने करम को करण से और संप्रदान के लिए संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का और अधी करण अधी करण में और संबोधन है बिटा इस तत्पुर समास में आपको दो वे वक्ति नहीं आएंगी एक तो कभी करताने नहीं आती है और एक नहीं आती है बिटा संबोधन वे वक्ति यानि तत्पुर समास में आपको छे वे वक्ति देखने में मिलेंगी बताओ कितनी वक्ति म स्क्राइब कर्ण से संपधान के लिए अधीकरण में ये भ्गती इस मुत में देखने को मिलेंगे कौन से समास में अब आप कहेंगे सर कैसा है अध्यान पिल से समझाइए तो देखो बेटा मुसे को एक जान पिल से पहली समझाते हैं जैसे हमने देखो लिखा अभी नहीं बताया था पहले आपERS विध्यालएया है आनि ऐले मीजिए आपने संप्रदान के लिए तो साथ में यह भी लिख देना कि संप्रदान subir WOOD है लेकन कौन सा है संपर्दान तथ पूरस बात समझने अच्छ देखो इसमें के लिए छुपा न बात समने तो कौन साती पूरस arada इसमें परदान थन पूरस देखो जैसे हमने कहा स्वर्ग प्राप्त घ्रासर को अपर्दote आं से सुना सभी इस्टूडे है तो प्यारी बच्चों इसके मोर्य जहां पिल लेखते हैं देखो जैसे स्वर्ग प्राप्त तत पुरुस तो है लेकिन कौन सा तत पुरुस है कौन साथ पुरुस है कौन सा तत पुरुस है जल्दी से बताओ स्वर्ग प्राप्त स्वर्ग को प्राप्त करताने करम को तो कौन सा तत्पुरस है करम तत्पुरस मन चाहा मन से चाहा देखो करताने करम को करन से है ना जो प्यारी बच्चों ये जुड़ने के अर्थ में होता है और जो अपादान से है वो अलग होने के अर्थ में होता है इ सोई के लिए घर करताने करम को करन से संप्रदान के लिए तो इसमें प्यारी बच्चों संप्रदान तत्पुरों से रिण मुक्त रिण से मुक्त अब देखो इसी अलग हो गया तो इसमें प्यारी बीटा अपादान तत्पुरों से गंगा जल गंगा का जली संबन्द बता र समझ में आया ना तो यह भी पूछ सकता है कि इन्हें तत पुरुस्त है लेकिन कौन सा तत पुरुस्त है अब कभी-कभी एक्जाम में यह भी आ पूछना होगा तो देगा नय समास एक जब तो क्या लगाना है नय समास जिसमें नकारात्मक सब्सरूरों याद रखना नहीं हो आँ अशब्भा हो ऐसे वाले एक जांपिल क्या है बिटा नय समास की और तत पुरुस्त में कभी-कभी पूछ लेता अलग तत पुरुस्त किसे कहते जैसे जिसमें विवक्ति का लूप कर दिया जैसे खेचर खे में चरने वाला खे क्या होता बीटा आकास यानि आकास में चरने वाला तो ऐसे बहुत सारे डिफिकल्ट जो कोश्चन आपके समास से बन सकती हैं बीटा सेकंड पार्ट हम बहुत जल्द डालेंगे देखो अ पासा करते हैं आपको पड़ाई समझ में आ रहे होगी बहुत-बहुत धन्नबाद बीटा है कि अ